अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। Welcome to spoken English class. Today we have selected one verb, that is take, took, taken, takes, taking. Today's verb, आज हमने वर्ब सेलेक्ट किया है टेक। इसके जो है फाइव फॉर्म कुछ इस तरह से होते हैं: take, took, taken, takes, taking, लेना। इन पांचों फॉर्मों के नाम कुछ इस तरह से हैं: first form, second form, third form, fourth form, fifth form. दूसरा नाम ये है V one, V two, V three, V four, V five. और एक नाम ये है present form, past form, past participle form, S form, I N G form. इन पांचों फॉर्मों के लेना जो हम तर्जुमा कर रहे हैं तो उसका एग्जैक्टली हम English में कैसा होगा, टू टेक, कि एक टू प्रीपोजिशन को जो है हम इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। टू वर्ब से पहले टू लगाने पर उसका उर्दू में तर्जुमा होता है ना, सोना, टू टेक सोना, टू गिव देना। अब ये टेक का तर्जुमा उर्दू में कैसा निकलता है, टुक का तर्जुमा किस तरह से करते हैं, टेकन का तर्जुमा कैसा निकलता है, इंशाअल्लाह हम आज के इस क्लास में सीखेंगे। हम इन पांचों फॉर्म्स को हम सेंटेंसेस में जो है इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि सेंटेंस के ज़रिए से इसका तर्जुमा हमको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। चलिए, पहला जो है सेंटेंस ये है, टेक the pen, pen लो। किसी को सामने हुक्म देने के लिए, ऑर्डर देने के लिए, इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम फर्स्ट फॉर्म को जो है हम इस्तेमाल करते हैं। हुक्म दे रहे हैं, पेन लो, दरवाज़ा खोलो, किताब पढ़ो, उधर बैठो। सामने किसी को हुक्म देने के लिए डायरेक्ट हम उससे पहले हम कुछ भी नहीं लगाएंगे, कोई हेल्पिंग वर्ब वगैरह का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ हुक्म देने के लिए तो पहला फॉर्म इस्तेमाल होता है। लिहाजा हम समझ गए कि पहला फॉर्म हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं, सामने हुक्म देने के लिए। पेन लो, take the pen, book low, take the book, pencil low, take the pencil.
उसके बाद उर्दू में तर्जुमे के लिहाज से अगर हम रहा है, वो ले रहा है, उसको किस तरह से करते हैं कि जो हम I N G form इस्तेमाल कर रहे हैं वो I N G form को इस्तेमाल करेंगे। The students are taking the pen. Students pen ले रहे हैं। किसी दुकान के पास जाकर अगर कुछ ले रहे हैं तो the students are taking the pen. Taking से पहले हम क्या इस्तेमाल करते हैं? Helping verb am is are. Subject के हिसाब से जो वहाँ पर मुनासिब होगा। यहाँ पर जो है प्लूरल है स्टूडेंट्स, यानी अगर किसी वर्ड को हम एस लगा दे देते हैं तो वो प्लूरल बन जाता, अगर हम एस को निकाल देते वो सिंगुलर, एक वाहिद और एक जमा हो जाती है। तो जमा के साथ हम हेल्पिंग वर्ब आर इस्तेमाल करते हैं। The students are taking the pen, students pen ले रहे हैं। The students took the pen, students pen लिए। अब जो काम जो हो गया उसको हम क्या कैसा इस्तेमाल करते हैं? सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं, टुक। स्टूडेंट्स पेन ले लिए। The students have taken the pen. Second form और थर्ड फॉर्म लिए, ले चुके, ले लिए, ये हम उर्दू में हम बहस करते हैं, लेकिन हकीकत में English वाले के थोड़ी कंफ्यूजन है कि ताकि थोड़ा समझने करने के लिए कि जहाँ पर किसी भी एक साल ईयर जिक्र करे कि वो 2020 को घर लिया, तो वैसी सूरत में हम सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। डेट मेंशन करें कि वो जनवरी को लिया, वो संडे के दिन लिया, ऑन संडे। तो जहाँ पर हम एक राइटिंग के टाइम पर लिखते से वक्त अगर हम कोई ईयर, कोई मंथ, कोई डे या कोई टाइम 10 बजे एट टेन ओ क्लॉक, 9 बजे एट नाइन ओ क्लॉक, जब हम टाइम मेंशन करते हैं तो वैसी सूरत में हमारे लिए लाजिम है कि हम सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करें। फिर ये जो थर्ड फॉर्म है, पार्ट्स पार्टिसिपल फॉर्म, टेकन का जो वर्ड है उससे पहले हम सब सब्जेक्ट के लिहाज से अगर सिंगुलर है तो हम हैज़ इस्तेमाल करते हैं, अगर कोई प्लूरल है तो हम हैव इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर हम टाइम नहीं मेंशन करेंगे, बस स्टूडेंट्स पेन लिए, आज लिए, हम वो टाइम बोलना ज़रूरी नहीं है, वो कल लिए, वो फलां ईयर को लिए, टाइम बोलना जो है ज़रूरी नहीं है। वैसी सूरत में हम थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। आसान बात यही है कि अगर हम किसी भी टाइम, वक्त, ईयर का मेंशन करते हैं तो सेकंड फॉर्म इस्तेमाल करना चाहिए। जहाँ पर हम टाइम वगैरह मेंशन नहीं करते, मंथ, ईयर इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो वहाँ पर हम थर्ड फॉर्म को इस्तेमाल करना चाहिए, यही करेक्ट है।
The students take the pen. अब इसके बाद ये दूसरा फर्स्ट फॉर्म का दूसरा इस्तेमाल ये है कि अब हम उससे पहले कोई सब्जेक्ट ला रहे हैं। सब्जेक्ट में अगर प्लूरल आ रहे हैं तो हम टेक इस्तेमाल करेंगे। सब्जेक्ट में अगर सिंगुलर खाली द स्टूडेंट एक बल्कि पूरे, तो यहाँ पर हमारे पास एस फॉर्म जो है, एस फॉर्म जो है हम इस्तेमाल करते हैं, टेक्स, हम यहाँ पर जो है एस फॉर्म को जो है इस्तेमाल करते हैं। The students take the pen, बच्चे पेन लेते हैं। यहाँ पर जो है समझने की बात यह है कि टेक, टेकिंग के हम जो आई एन जी जो फॉर्म जो हम ऐड कर रहे हैं, अगर फर्स्ट फॉर्म के आखिर में अगर ई है तो we will delete E, E को हम डिलीट कर देंगे, निकाल देंगे। फिर उसके बाद हम ई के बाद हम आई एन जी फॉर्म जो लगाएंगे। लिहाजा हम टेकिंग में हम कैसा लिखेंगे, T A K I N G. Take का वर्ड तो क्या है, टी ए के ई है। आई और ई की आवाज़ दोनों बराबर होती है, लिहाजा हम ई को हम डिलीट कर लेंगे। फिर उसके बाद the students will take the pen, ये फ्यूचर टेंस, स्टूडेंट्स पेन लेंगे। चलिए इन्हें हम सेंटेंसेस के ज़रिए से सीखने की जो है कोशिश करते हैं। Present continuous tense, I am taking the pen, मैं पेन ले रहा हूँ। We are taking the pen, हम पेन ले रहे हैं। You are taking the pen, तुम पेन ले रहे हो। They are taking the pen, वो सब पेन ले रहे हैं। He is taking the pen, वो पेन ले रहा है। She is taking the pen, वो पेन ले रही है। It is taking the pen, वो पेन ले रहा है। Simple past tense, I took the pen, मैं पेन लिया। We took the pen, हम पेन लिए। You took the pen, तुम पेन लिए। They took the pen, वो सब पेन लिए। He took the pen, वो पेन लिया। She took the pen, वो पेन ली। It took the pen, वो पेन लिया। Present perfect tense, I have taken the pen, मैं, मैं पेन ले लिया। We have taken the pen, हम पेन ले लिए। You have taken the pen, तुम पेन ले लिए। They have taken the pen, वो सब पेन ले लिए। He has taken the pen, वो पेन ले लिया। She has taken the pen, वो पेन ले ली। It has taken the pen, वो पेन ले लिया। Simple present tense, I take the pen, मैं पेन लेता हूँ। We take the pen, हम पेन लेते हैं। You take the pen, तुम पेन लेते हो। They take the pen, वो सब पेन लेते हैं। He takes the pen, वो पेन लेता है। She takes the pen, वो पेन लेती है। It takes the pen, वो पेन लेता है। Future tense, I will take the pen, मैं पेन लूंगा। We will take the pen, हम पेन लेंगे। You will take the pen, तुम पेन लोगे। They will take the pen, वो सब पेन लेंगे। He will take the pen, वो पेन लेगा। She will take the pen, वो पेन लेगी। It will take the pen, वो पेन लेगा। Thank you very much.